नमस्कार, स्वागत है आपका NewsClick में। अभी हम Varanasi में हैं और यहाँ Gyanvapi मस्जिद और श्रृंगार गौरी के का विवाद हर दिन एक नए मोड़ पे आता जा रहा है। इस पूरे विवाद को एक एकेडमिशियन और history की नज़र से जानने के लिए अभी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर महेश प्रसाद अहिरवार साहब। हम उन history डिपार्टमेंट में हैं और एंशिएंट history के टीचर हैं, तो हम इनसे जानेंगे कि दोनों तरफ, दोनों पक्षों के जो दावे हैं उनमें कितनी सच्चाई है, कितना मिथ है। सबसे पहला सवाल हमारा यही है कि दोनों पक्ष का जो दावा है, एक पक्ष ये कह रहा है कि वो एक मंदिर को डेमोलिश करके वो मस्जिद बनाई गई और अभी जो सर्वे में जो कोर्ट कमिश्नर्स ने सर्वे कंडक्ट किया उसमें जो डिस्कवरी हुई एक स्ट्रक्चर की जिसको वो Shivling कह रहे हैं, उस दावे में कितनी सच्चाई है?
जी। जी। जहाँ तक मैं इस पर ज़्यादा टिप्पणी नहीं करूँगा, पर मैं ये कहना चाहूँगा कि जो शास्त्र सम्मत ढंग से जो भी प्रतिमाएँ बनाई जाती थी प्राचीन काल में, उसका एक निश्चित विधान है। यदि वो Shivling है तो उस वो Shivling जो शास्त्रीय विधान के अनुरूप Shivling बनने की प्रक्रिया है, जिसमें भोगपीठ, भद्रपीठ और ब्रह्मपीठ, ये इस तरह का कॉन्सेप्ट लेकर के बनाया जाता था और वो शास्त्रीय विधान के अनुरूप यदि वो बना है तो Shivling है। किसी भी आकार को हम Shivling नहीं कह सकते हैं। तो जिस तरह से विरोधाभासपूर्ण जो बातें आ रही हैं और अपना अपना ओपिनियन लोग दे रहे हैं, कोई उसको फव्वारे की संज्ञा दे रहा है, कोई उसको ज़बरदस्ती Shivling कहने में लगा है। बनारस में ऐसे हिस्टोरियन और जो कलाविद हैं जो बहुत बारीकी ज्ञान रखते हैं कला के क्षेत्र में। आ, मेरा खुद का अपना काम है Shivling पर कलचुरी कालीन शैव प्रतिमाओं का अध्ययन मैंने किया है, तो हमें पता है कि Shivling किस आकार में होना चाहिए और वो उस, उसका क्या शास्त्रीय विधान है। तो ये जो जो अवधारणाएं पैदा की गई हैं और जो अनुमान लगाए जा रहे हैं वो उन उन लोगों के द्वारा लगाए जा रहे हैं जिनको ना कला का ज्ञान है, ना प्रतिमा विधान का ज्ञान है, ना और किसी इतिहास का ज्ञान है। तो ऐसे लोगों की बातों में हमें जाने के बजाय हमें तथ्यों पर बात करनी चाहिए और एक्सपर्ट्स ओपिनियन लेना चाहिए। खास करके जो प्राचीन प्राचीन भारतीय कला के विद्वान हैं, विशेषज्ञ हैं, उनकी कोई टीम जा कर के सर्वे करे और फिर वो यदि वो रिपोर्ट देती है तब हम उसको किसी हद तक मान सकते हैं। यदि वो निरपेक्ष टीम है कलाविदों की जो प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्येता हैं, और बनारस में हमारा अलग अलग विभाग हैं। BanarasHinduUniversity में एक कला इतिहास विभाग है जो सिर्फ कला का अध्ययन करता है। हमारा प्राचीन भारतीय इतिहास, संस्कृति एवं पुरातत्व प्राचीन भारत की विभिन्न जो विधाएँ हैं उनका अलग अलग अध्ययन करता है। हमारे यहाँ कला विशेषज्ञ हैं, चित्रकला विशेषज्ञ हैं, प्रतिमा विशेषज्ञ हैं, एपिग्राफी एंड पैलियोग्राफी का है, हमारे यहाँ मुद्रा शास्त्री हैं, ऐसे हर विधा के विशेषज्ञ हैं। क्या जो Shivling का दावा कर रहे हैं उनमें से कोई एक भी विशेषज्ञ है? मैं समझता हूँ कि इन बातों से परे जाकर के हमें तथ्यों की पड़ताल ठीक से करना चाहिए। तो दावे कोई किसी भी तरह का कर देता है, किसी के दावा करने से कोई अमुक चीज़ या जो प्रतिमा है वो वह नहीं हो जाती है।
तो उसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव क्या है, वो है क्या, दोनों दावे में दम कितना है? पूरे Gyanvapi या जो श्रृंगार गौरी मंदिर का की जो बात की जा रही है, उसको आप history क्या सजेस्ट करता है, वो क्या है?
नहीं, हमारे यहाँ तो देखिए हम समझ रहे हैं कि जब से हम इतिहास का अध्ययन करते हैं तो केवल बनारस ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में ये उत्थान और पतन का इतिहास रहा है, ठीक है। तो जैसे हमें जो एविडेंस मिलते हैं हम उस उसको जितनी गहराई में जा, जाएंगे सारी चीज़ें उलट पुलट होती नज़र आएंगी। अब हम यदि Gyanvapi का ले लें तो Gyanvapi के बारे में जो शास्त्र शास्त्र कहते हैं, जो हिंदू धर्म ग्रंथ या ब्राह्मण धर्म ग्रंथ, क्योंकि हिंदू शब्दावली तो बहुत ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी के बाद ही आई है, मुस्लिम के आगमन के बाद। उसके पहले किसी भी ना वेदों में, ना उपनिषदों में, ना अरण्यकों में, ना ब्राह्मण ग्रंथों में और ना ही किसी शास्त्र स्मृतियों में हिंदू शब्द का प्रयोग किया गया है। तो हिंदू का कॉन्सेप्ट एक तो अपने आप वो अलग चर्चा का विषय है, लेकिन जो शास्त्र हैं, जो ब्राह्मण धर्म ग्रंथ हैं, उनमें कहीं पर भी ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी के पहले का कोई ऐसा एविडेंस नहीं मिलता Gyanvapi के संदर्भ में जिसको हम उसको हिंदू तीर्थ के रूप में माने। यदि हम उसके पहले और तीन चार सौ सालों का साल के पहले का के इतिहास को यदि हम खंगालते हैं तो हमें छठी शताब्दी ईसा पूर्व में इस बात की जानकारी मिलती है कि यहाँ तीस बुद्ध विहार थे और तीन हज़ार भिक्षु निवास करते थे बनारस में, और उसमें से Gyanvapi भी एक था। Gyanvapi में भी एक बहुत बड़ा विशाल बुद्ध विहार था। तो हम इतिहास में जितना पीछे जाएंगे वैसा ही इतिहास बदलता हुआ नजर आएगा। तो वास्तव में बनारस में, बनारस भी बौद्ध धर्म और संस्कृति का केंद्र था और एक समय में जैनों का भी था। तो इस तरह से ये श्रमण नॉन ब्राह्मण ब्राह्मण ट्रेडिशन का शहर है ये। यहाँ पर इसको हम गैर ब्राह्मण परंपरा की धरती या पवित्र भूमि के रूप में जानते हैं। और जैसे जो परवर्ती काल में ब्राह्मण धर्म का वर्चस्व बढ़ा और वो बौद्ध धर्मों के अवशेषों पर, बौद्ध धर्मों के धर्म को नष्ट करके ही ये जो ब्राह्मण धर्म का वर्चस्व यहाँ देखने को मिलता है। आखिर वो कहाँ गए जो तीस हज़ार भिक्षु थे, तीन हज़ार भिक्षु थे और वो जो है क्या नाम से तीस बुद्ध विहार थे, इस तमाम स्तूप थे। Gyanvapi में खुद एक बड़ा बुद्ध विहार था, दुर्गा कुंड में एक विशाल बौद्ध विहार था। आज जो मुड़कट्टा बाबा है वहाँ पर एक जो भगवान बुद्ध की मूर्ति है, सिर की सिर से खंडित मूर्ति है, मुड़कट्टा बाबा के रूप में पूजी जाती है। बकरिया कुंड है, वहाँ पर भी है। संपूर्णानंद में आपका सम्राट अशोक की लाट रखी हुई है। तो बनारस के कण कण में बुद्ध के अवशेष हैं।
लेकिन ये जो आपके दावे हैं, ये ये वैसे ही दावे हैं जैसा दोनों पक्ष कर रहा है। एविडेंस कहाँ है इसके लिए?
एविडेंस तो है ना, ये सारे एविडेंस हैं। हम ये नहीं कह रहे हैं कि यदि ये जिस तरह के जो एविडेंस है इतिहास के कालक्रम में जिस पीरियड में हम जाएंगे तो हमें उस पीरियड के अवशेष मिलते हैं और बनारस के कण कण में ये मिल जाएंगे। यदि आप बौद्ध पीरियड की बात करेंगे तो बौद्ध अवशेष नष्ट, बौद्ध धर्म या बौद्ध प्रतीकों के नष्ट अवशेष मिल जाएंगे, विहारों के मिल जाएंगे, प्रतिमाएं मिल जाएंगी, अशोक की लाट और तमाम तरह की चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे हम परवर्ती काल में आते हैं तो हमें जैसे जहाँ पर ब्राह्मण धर्म का वर्चस्व देखने को मिलता है तो वहाँ ब्राह्मण धर्म से संबंधित प्रतिमाएं या देवी देवताओं के या और दूसरी चीज़ें, तमाम तरह के कुंड, तालाब और बाकी चीज़ें मिलने लगती हैं। और जब हम मुस्लिम पीरियड में आते हैं तो हमें फिर तमाम तरह के मुस्लिम धर्म से जुड़े हुए अवशेष मिलने लगते हैं। तो उसी में Gyanvapi का भी एक प्रकरण आता है। तो इस तरह से यदि हम दावा करें तो फिर तो फिर सही मायने में तो बनारस में या Gyanvapi में तो बौद्धों का दावा ज़्यादा सशक्त बनता है। तो हमें इतिहास को इतिहास ही बने रहने देना चाहिए, बनस्पत की वो इतिहास को लेकर के झगड़ा करें और अपने दावे की पुष्ट में कुछ भी मनगढ़ंत कहानी बना लें। उससे अच्छा, इससे क्या होता है कि हम आपस में एक तो हम आपस में लोगों के बीच में दूरियां पैदा करते हैं और जो वास्तविक हमारे देश का जो इतिहास है उसको नज़रअंदाज करते हैं, जिसमें हम अलग अलग काल विशेष में अलग अलग तरह के धर्म और परंपराओं या हमारे रीति रिवाजों या हमारी मान्यताओं का प्रभाव था, तो उसको इतिहास की तरह ही हमें लेना चाहिए। और उसको
लेकिन पिटिशनर्स का ये कहना जो ये वक्त है अभी जो हिस्टोरिकल रॉन्ग्स हैं उसको करेक्ट करने का।
हम्म। नहीं, ऐसा नहीं है। ये ये एक तरह का भ्रम है, एक तरह के लोगों को गुमराह करने के लिए एक तरह का ट्रेंड चलाया जा रहा है। इतिहास को आप कैसे ठीक करेंगे? यदि इतिहास को ठीक करना है तो जितने भी आप इस देश में, बनारस ही नहीं, हम बता रहे हैं कि पूरे इस देश में इतिहास को ठीक करना है तो सब सारे मंदिरों को, जो बौद्ध विहारों को नष्ट करके बनाए गए, जो बौद्ध मंदिरों को, बौद्ध प्रतीकों को नष्ट करके बनाए गए, तो क्या सब जगह इतिहास को ठीक करिए फिर? तब तो पूरा देश बौद्ध में दिखाई देगा आपको, यहाँ से लेकर के अफगानिस्तान तक इस देश के कण कण में बुद्धिज्म भरा हुआ है, तो उसको उसको कौन ठीक करेगा? सिर्फ आप कुछ कालखंड तक पीछे जा कर के उसको ठीक करना चाहेंगे, जो मुस्लिम पीरियड का इतिहास है उससे आपको, या ब्रिटिश पीरियड का इतिहास है उसी को ठीक करना चाहेंगे, या उसके पहले का भी ठीक करेंगे?
पुष्यमित्र शुंग से लेकर के शंकराचार्य के पीरियड तक इस देश में बुद्धिज़्म का खात्मा जिसने किया, क्या उस इतिहास को फिर से ठीक करेंगे? उसका क्या पुनर्लेखन करेंगे या उसको पुनर्जीवित करेंगे, पुनर्स्थापित करेंगे? ऐसा तो दिखाई नहीं देता है। तो फिर मुस्लिम पीरियड को ही क्यों कर रहे हैं आप, टारगेट कर रहे हैं, या ब्रिटिश पीरियड को ही क्यों फोकस कर रहे हैं?
एक जो बात कही जाती है, कुछ जियोलॉजिस्ट का ये कहना है कि भाई ये तो एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है जो कि जियोलॉजिकल या साइंटिफिक एविडेंस सजेस्ट करता है कि वहाँ पे आ, कि एक टेंपल लाइक स्ट्रक्चर को डेमोलिश किया गया और मॉस्क बनाई गई। ये हमारी कुछ जियोलॉजिस्ट से जब बात हुई तो उन्होंने कहा। आ, और तो लेकिन एक जो बड़ा नैरेटिव चल रहा है वो ये है कि पूरे मुग़ल एरा को, एक तो मुग़लों को मुसलमानों से जोड़ दिया जाता है, मतलब आज के कंटेम्प्रेरी इंडिया में आ, इंडिया के मुस्लिम्स को मुग़ल से कनेक्ट करना कितना रिलेवेंट है नहीं है, ये मुझे नहीं समझ में आता है।
हम्म।
लेकिन मुग़ल रेड मुस्लिम्स हो गया है आजकल, औरंगज़ेब रेड मुस्लिम्स हो गया है आजकल, तो उसको जो इतना बड़ा विलेन बना के दिखाया जा रहा है एज एज इफ के के औरंगज़ेब ने पूरे हिंदुस्तान में सिर्फ एक ही काम किया, उसने वो टेंपल को डेमोलिश किया, या मुग़लों का एक ही काम रहा पूरे हिंदुस्तान में, डेमोलिशन ऑफ टेम्पल्स।
ये सारा देखिए, ये एक तरह का प्रोपोगंडा है, एक तरह का मिथ क्रिएट कर लिया गया है और बच्चे से बूढ़ा तक इस देश के मन जनमानस में ऐसा भर दिया गया है। लेकिन वस्तु स्थिति एकदम दूसरी है। यहाँ बारहवीं शताब्दी का मंदिर है गहड़वालों का, कंदवा में, उसको नष्ट क्यों नहीं किया औरंगजेब ने? आज भी खड़ा हुआ है। बनारस में ऐसे कितने कितने ऐसे जगह हैं जो जो अभी भी हज़ार साल से विद्यमान हैं, उनको नष्ट किया नहीं किया। खजुराहो में आज भी 25 मंदिर वर्तमान में हैं, उनको क्यों नहीं नष्ट किया? कोई मध्य प्रदेश तो बहुत दूर नहीं, खजुराहो तो दूर नहीं था। औरंगजेब के अभियान से क्यों वो मंदिर बचे रह गए? और कोई एक भी कोई एविडेंस बताया बनारस के संदर्भ में कि उसने काशी विश्वनाथ या किसी भी मंदिर को तोड़ने के लिए कोई आदेश पारित किया? इसका कोई लिखित दस्तावेज किसी के पास है? लेकिन इस बात का तो इस, इस वो फरमान तो है, फरमान फरमान इस बात का है कि बनारस के पास मंदिर ना तोड़े जाएं।
तो फरमान होता था उसका
आपके संज्ञान में ये बात?
नहीं,
भारत कला भवन में उसका उसके द्वारा जारी किया गया एक फरमान है जो उसने अपने यहाँ के एक पदाधिकारी सिपह सालार के नाम से जारी किया गया था कि हमें खबर मिली है रा, राज दरबार में कि बनारस के आसपास के जो ब्राह्मण पुजारी हैं मंदिरों में पूजा पाठ करने वाले, उनको तंग किया जा रहा है। तो उसने एक आदेश जारी किया कि किसी भी तरह से किसी भी ब्राह्मण पुजारी को तंग ना किया जाए, इससे हमारा सौहार्द बिगड़ेगा। ये राजाज्ञा है और वो भारत कला भवन देश का प्रतिष्ठित म्यूजियम है, BHU के अंदर है, उसमें रखा हुआ है।
तो ये Gyanvapi क्या है? औरंगजेब के थ्रू बनाई हुई मस्जिद वो क्या है, कैसे इसमें बनी, और ये जो मंदिर है शिव मंदिर काशी विश्वेश्वरनाथ,
मैं आ, हमें हमें जो लगता है कि निश्चित तौर पर वहाँ मंदिर तो था, इसमें कोई दो राय नहीं। तोड़ तोड़ने या टूटने की वजह कुछ और भी हो सकती है जो किसी के भी संज्ञान में नहीं है। औरंगजेब यदि वो मंदिर को बचाने का फरमान जारी करता है और बनारस में दूसरा कर्दमेश्वर का मंदिर, शिव का मंदिर है, वो वर्तमान में हज़ार साल से अभी खड़ा है, तो यदि वो अभियान चला करके तोड़ने के अभियान में लगा होता तो ये मंदिर क्यों सबूत बचे रहते? एक बात। दूसरी बात, यदि वो मंदिर तोड़ने का घटनाक्रम हुआ तो उसके पीछे का क्या तथ्य है, इसको खोजने की ज़रूरत है। जैसे बहुत सारे इतिहासकारों ने इस बात को इंगित किया है कि राज दरबार की कुछ हिंदू नारियाँ यहाँ भ्रमण के लिए आई थीं और वहाँ पर उनके साथ मिसबिहेव किया गया, वहाँ के पुजारियों या जिनके द्वारा भी किया गया हो, इस बात के बहुत पुख्ता सबूत हमारे पास नहीं है, लेकिन इस तरह का इतिहासकारों ने लिखा, इस बात को इंगित किया है और उन रानियों को तहखाने में, मंदिर के तहखाने में ले जाकर के उनके साथ मिसबिहेव किया गया और इसी वजह से वो मंदिर तोड़े जाने की खबर जो है प्रचलन में आई या तोड़ा गया, ऐसा कहा जाता है। लेकिन उसको तोड़े जाने का कोई फरमान या इस तरह का नहीं है, लेकिन हमारे पास सबूत हैं, दस्तावेज हैं जो संग्रहित हैं, जिसमें ये बात कही गई है कि औरंगजेब ने यह आदेश दिया कि कोई भी मंदिर ना तोड़े जाए और ना ही वहाँ पर वहाँ के पुजारियों को परेशान किया जाए।
ये जो आप कहानी बता रहे हैं कि
अच्छा, Gyanvapi पर देखें, Gyanvapi का पहला उल्लेख हमें हिंदू तीर्थ के रूप में कृत्यकल्प तरु में मिलता है और वो बारहवीं शताब्दी की रचना है और वो गहड़वालों के समय है। गोविंद चंद गहड़वाल के एक मंत्री ने उसको लिखा था, लक्ष्मीधर भट्ट ने। तो ये बारहवीं शताब्दी के आसपास Gyanvapi का जिक्र मिलता है। ऐसे बहुत से इस तरह से वो जलाशय के स्रोत बना, बनारस में हमें देखने को मिलते हैं, उनमें से भी एक Gyanvapi था जिसके पवित्र जल की बात कही गई है। और वही Gyanvapi किसी समय 400 साल पहले, 400 क्यों, छः छः बारह, छः सौ साल पहले वहाँ बौद्ध विहार थे। तो इतिहास के क्रम को यदि पलट पलटने जाएंगे तब तो बहुत सारी चीज़ें आपको बदलनी पड़ेंगी। तो हमें लग रहा है कि इतिहास को इतिहास ही रहने देना चाहिए और इस सच्चाई को स्वीकार करना चाहिए कि समय, काल और परिस्थितियों के हिसाब से चीज़ों में बदलाव हुआ है, हमारे प्रतीकों में बदलाव हुआ है और इसी से हमारे देश की मिली-जुली संस्कृति का विकास हुआ है। कि एक तरफ हम्म,
लेकिन क्यों क्यों history को history रहने दिया जाए? फेथ का मामला है, वहाँ पे फेथ है, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी का फेथ वहाँ पे वो डिसरिस्पेक्ट हो रहा है उनका, ऐसा कहना, तो क्यों?
नहीं तो कितने सालों का होगा, कितने सालों से हम साथ साथ हैं। एक तरफ वहाँ अजान है और दूसरी तरफ मंदिर के घंटे बज रहे हैं।
Gyanvapi कोई आज तो खड़ी नहीं की गई है, आज ही ये इशू क्यों उठाया जा रहा है? अभी क्या बनारस में Gyanvapi में नमाज अदा नहीं की जाती थी? और बगल में जहाँ श्रृंगार गौरी है या काशी विश्वनाथ का मंदिर है, क्या वहाँ तीर्थयात्री नहीं जाते थे? क्या वहाँ सुबह शाम संध्या दोपहर और सुबह की आरती नहीं होती? सारी चीज़ें हो रही हैं। तो उससे तो हम आपस में मिलजुल करके रहने रहना सीखा है हमने। हमारी मिली जुली संस्कृति का प्रतीक है कि एक एक दीवार का के एक तरफ घंटे घड़ियाल और पूजा हो रही है और दूसरी तरफ अजान हो रही है, नमाज अदा की जा रही है। तो ये हमारी हमारे सौहार्द का ही तो प्रतीक है। ये आज ही क्यों बदलना चाहते हैं भाई? हम 400-500 सालों से साथ रह रहे हैं, तब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी।
एक साइड तो ये कहता है, ये जो आपने अभी स्टोरी बताई कि वो जो पुजारी आए थे और औरतों के साथ मिसबिहेव हुआ, ये इसको इसको ए, एक साइड तो बिल्कुल रिजेक्ट करता है, बोलता है बोगस स्टोरी है ये।
आप हर स्टोरी को बोगस कह देंगे जो आपके फेवर में होगी या जिसको आप सुविधाजनक समझते हैं, उस वो सारी ऐतिहासिक तथ्य भी वो आपके सही मतलब झूठे हैं, और जो आपको सूट नहीं करता है वो बोगस स्टोरी है। तो इतिहास को नकारने की ये इस प्रवृत्ति से हमें बाज आना चाहिए, पहली चीज़। और यदि हम इतिहास को फिर से ठीक करना चाहते हैं तो थोड़ा हम इधर मुग़लों तक का इतिहास क्यों ठीक करें, फिर हम बारहवीं शताब्दी का इतिहास क्यों नहीं ठीक करें, फिर हम उसके पहले का जो घटनाक्रम है जहाँ पर बौद्ध धर्म के नष्ट अवशेषों को, विहारों को, स्तूपों को नष्ट किया गया, उसको फिर क्यों नहीं ठीक करें हम।
आखिरी के दो सवाल, एक ये कि अल्टेकर की की किताब है, एक अथॉरिटी मानी माना जाता था वो Varanasi की history पे, उसमें क्या हिस्टोरिकल एविडेंस मिलते हैं इन सपोर्ट ऑफ मॉस्क और टेंपल और द और द पर्पोर्टेड शिवलिंग्स?
देखिए, बनारस में और पूरे देश में भी जो Shivling के निर्माण की प्रक्रिया, Shivling की पूजा की परंपरा के एविडेंस है कुषाणों के पीरियड के। कुषाणों का पीरियड क्या है? पहली शताब्दी ईस्वी, अठहत्तर और ऑनवर्ड है ना, पहली शताब्दी के आसपास का समय है। और वहाँ पर हम देखते हैं कि इस देश में प्रतिमाएं बनने लगी और Shivling और बाकी हिंदू और ब्राह्मण, बौद्ध, जैन सभी धर्म से संबंधित प्रतीकों का निर्माण होने लगा। तो ये ये और उसमें ये तीनों धर्म, ब्राह्मण, बौद्ध और जैन के अवशेष यहाँ पर मिलते हैं। बनारस सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पर सबसे पहले यक्षों का प्रभाव था और यक्षों में यक्ष जो लोक देवता माने जाते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी कहानियाँ अल्तेकर साहब की किताब में मिल जाएंगी आपको, वासुदेव शरण अग्रवाल की किताब में मिल जाएंगी कि बनारस का इतिहास क्या है और यहाँ किन किन प्रतीकों की पूजा होती थी, उनका क्या इम्पोर्टेंस था यहाँ के लोगों के लिए। एक वीर का कॉन्सेप्ट है जो लोक देवता माने जाते हैं, जगह जगह आप देखेंगे भोगा वीर, बुल्ला वीर, बड़ा वीर, छोटा वीर, तमाम तरह के ऐसे हमारे यहाँ नाम हैं। आज भी उन देवी देवताओं की पूजा होती है। तो यहाँ लोक का और उसका एलिट का दो, दोनों का मिला जुला रूप रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि चाहे वो लोक देवताओं का प्रभाव देख लें या फिर आपको प्रमुख जो ब्राह्मण, बौद्ध और जैन धर्म से संबंधित प्रतीक हों, सबका इतिहास आपको मिल जाएगा। हाँ, यदि हम उसको क्रमबद्ध स्टडी करना चाहेंगे तो सबको आपको समाहित करना पड़ेगा, आपके जहन में स्वीकार करना पड़ेगा। और यदि हम ये सोचें कि नहीं सिर्फ हम आ, ये आ, आपका जो आ, आ, मंदिर और मस्जिद के झगड़े को हम लोग हाईलाइट करके और लोगों के आपस में जो हज़ारों साल से मिलजुल करके रहने की जो प्रवृत्ति है उसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो ये बहुत बड़ा एक तरह से हमारे लिए, हमारे अतीत के लिए भी नुकसानदेह है और आने वाले कल के लिए भी बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है।
एक आखिरी सवाल, जितने भी दावे किए जा रहे हैं, या तो Shivling का दावा हो या फाउंटेन का दावा हो, या तो मन, टेंपल के डेमोलिशन का दावा हो या मंदिर के उसी जगह पे मंदिर के कंस्ट्रक्शन का दावा हो, किसी तरह का कोई सर्वे है अब तक, आर्कियोलॉजिकल सर्वे, कोई हिस्टोरिकल एविडेंस मिला है नीचे से जो इसको सपोर्ट करता है, या इन पूरे दावों में के कोर में सिर्फ आस्था है, फैक्ट्स नहीं है?
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। नहीं, फैक्ट्स तो कुछ भी नहीं है। आस्था को हम भले मान सकते हैं और यदि इस तरह के सर्वे की भी बात करें तो कोई भी ना तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे या कोई भी जियोलॉजिकल सर्वे, किसी तरह का सर्वेक्षण भी नहीं हुआ प्रॉपर तरीके से। यदि ये सर्वेक्षण होते हैं, बनारस में बहुत जगह हमें आपका पक्का महल भी जो सराउंडिंग एरिया है पक्का महल, वहाँ पर भी प्रोफेसर विदुला जायसवाल का अपना एक्सकवेशन है। बनारस में बहुत साइट्स खोदी गई हैं बनारस और उसके आसपास। तो अच्छा होता कि पुरातत्वविदों की टीम के द्वारा यहाँ पर एक्सकवेशन करवा लिया जाता, उससे सारे मतलब इतिहास की परतें एक के बाद एक खोल खोली जा सकती हैं और जो भी एक्चुअल एविडेंस है वो सामने आ सकते हैं। लेकिन तब भी हम फिर दोहराना चाहेंगे कि इस तरह का इस, इस तरह के एक्सरसाइज से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। क्यों? क्योंकि जब इतिहास के आप पन्ने पलटना शुरू करेंगे तो कभी ब्राह्मण धर्म के अनुयायियों ने बौद्ध विहारों को नष्ट किया, बौद्ध मंदिरों को नष्ट करके उनके अवशेषों पर इन्होंने मंदिरों का निर्माण किया, और कभी फिर जब एक फेज आता है, जब तो किसी वजह से ही क्यों ना ही सही, जब मंदिरों को नष्ट करके या मंदिरों के ध्वंसावशेषों पर दूसरे मस्जिद या इस तरह की चीज़ें बनाई गई। लेकिन ये दावा कि उस उसी जगह पर किसी मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाई गई, ये बेतुकी बात है। उसके कोई भी एविडेंस इस तरह के नहीं है। मंदिरों को सुरक्षित किए जाने के और पुजारियों को ना परेशान किए जाने के फरमान तो हमारे पास हैं, लेकिन उस मंदिर को कब और किस आदेश से नष्ट किया गया इसका कोई भी हमारे पास दस्तावेजी सबूत हमारे पास नहीं है। ऐसा अक्सर पूरा एक जगह नहीं, बनारस में नहीं, पूरे देश में ऐसा देखने को मिलता है कि बहुत से जहाँ पूजा घर हैं उन्हीं के समीप दूसरे मस्जिद या और दूसरे प्रतीकों का निर्माण किया गया और मिलजुल करके लोगों ने अपने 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 धर्म की आस्था के और मान्यता के अनुरूप वो पूजा आराधना या फिर बाकी काम करते रहे। तो इसमें किसी तरह का हमें नहीं लगता कि हिंदू और मुसलमानों के बीच में किसी तरह की फसाद की जड़ ये मंदिर और मस्जिद बने हों कभी। बनारस में आप देखें कि वहाँ पर एक दीवार के इस पार पूजा हो रही है और दूसरी तरफ नमाज पढ़ी जा रही है। तो उन दीवारों ने, उन पत्थर के प्रतीकों ने और वो या मस्जिद की दीवारों ने तो hindu muslim में भेद पैदा नहीं किया, लेकिन आज जिस तरह का माहौल बनाया जा रहा है वो सुनियोजित तरीके से एक तरह से एक तरह षड्यंत्र के तहत लोगों के अंदर एक द्वेष पैदा करने के लिए और लोगों के अंदर जो हज़ारों साल से एक हमारे एक तरह से हम कह सकते हैं कि हमारे भारतीय संस्कृति के डीएनए में है, लोगों के डीएनए में है कि वो आपस में मिलजुल करके रहते आए हैं। लाख झंझावतों के बाद भी उसको तहस नहस करने की एक तरह के सुनियोजित साजिश हमें दिखाई देती है।
तो ये थे प्रोफेसर अहिरवाल, इनको आपने सुना। इस पूरी बातचीत का जो इम्पोर्टेंट टेक अवे था, दो तीन इम्पोर्टेंट बात जो इन्होंने कही वो ये थी, उसको नटशेल में अगर कहा जाए तो ये कहा इन्होंने कि history को अपनी कन्वीनियंट चॉइस के हिसाब से आप डिफरेंट लेयर में नहीं बांट सकते हैं। आप एक पर्टिकुलर पीरियड की बात कर रहे हैं, उससे पहले और उसके बाद की पीरियड की बात नहीं कर सकते हैं। तो जो हिस्टोरिकल रॉन्ग को करेक्ट करने की बात जो की जाती है, इनका ये कहना है कि ये नहीं किया जाना चाहिए, इससे कोई फ़ायदा नहीं है। जो कम्युनल फैब्रिक है, जो सोसाइटी की जो सिंक्रेटिक कल्चर है, उसको बनाए रखने के लिए इस इशू को, इस पे स्टेटस को जो है वो लागू रहना चाहिए। ये पहली बात इनकी है। दूसरी बात ये है कि सर्वे कमेटी जिस पे जिस पे ये सारा विवाद चल रहा है, जो कोर्ट अपॉइंटेड कमिश्नर्स थे, इनका ये कहना है कि वो कोई history के एक्सपर्ट नहीं थे, जियोलॉजी के एक्सपर्ट नहीं थे, तो उनकी जो उनकी जो फाइंडिंग्स है वो एक एकेडमिक फाइंडिंग्स नहीं हो सकती है या एक हिस्टोरिकल या साइंटिफिक फाइंडिंग नहीं हो सकती है जिससे ये डिसाइड किया जाए कि दोनों स्ट्रक्चर का नेचर कैसा है। अभी के लिए इतना ही। ये इंटरव्यू कैसा लगा हमें ज़रूर बताएंगे। शुक्रिया।